हेलो फ्रेंड्स, क्या आप लोग भी CoinDCX में अकाउंट ओपन करना चाहते हो? तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हो। आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप CoindCX में अकाउंट कैसे ओपन करोगे और साथ में यहाँ पर आप बैंक अकाउंट कैसे ऐड करोगे और KYC कैसे कंप्लीट करोगे। और हाँ, अगर आप वीडियो के अंत तक बने रहोगे तो विड्रॉ कैसे करना है ये भी मैं आपको बता दूंगा। इतना ही नहीं, आप मेरे बताए गए स्टेप को फॉलो करके अकाउंट ओपन करोगे CoindCX में तो आपको इंस्टेंट अप टू 500 रुपीज़ तक का प्रॉफिट होने वाला है। आपको बस वीडियो में बने रहना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक करना है।
देखो यहाँ पर दो ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, साइन अप विथ ईमेल और लॉगिन विथ ईमेल। तो हम लोग न्यू यूज़र हैं इसलिए साइन अप विथ ईमेल कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अच्छे से डिटेल्स इंटर करना है। यहाँ पर फुल नेम जो आपके पैन पर होगा या फिर बैंक अकाउंट में होगा वही नेम यहाँ पर इंटर करना। उसके बाद ईमेल आईडी और फिर पासवर्ड। पासवर्ड में एट द रेट हच का यूज़ कर लेना। ओके, एट द रेट एक दो तीन चार एट द रेट, फिर कैपिटल लेटर सनी नाम है तो सनी ऐसे कर देना। उसके बाद स्मॉल लेटर, फिर एट द रेट। इस तरीके से यहाँ पर पासवर्ड बनाओगे तो इजीली पासवर्ड बन जाएगा। यहाँ पर ईमेल पर ओटीपी आएगा, ओटीपी इंटर कर देना। उसके बाद मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पर वेरीफाई कर देना। ओके, ईमेल और मोबाइल पर ओटीपी आने के बाद वेरीफाई कर दोगे। उसके बाद इस तरीके से ये CoindCX का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा और ये देखो इसका होम पेज ओपन हो चुका है। ओके, देख सकते हो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। अब यहाँ पर ध्यान से देखो, आपको यहाँ पर कम से कम पाँच सौ रुपये तक का फ़ायदा होने वाला है। कैसे होगा अभी मैं आपको बताता हूँ, बस थोड़ा सा सब्र रखो, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। अब देखो यहाँ पर ऊपर में ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन है तो इसे ओपन कर देना। यहाँ पर आपको अपना account number, re enter account number, IFSC code डालना है, सबमिट कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल करके यहाँ पर बैंक अकाउंट को इस तरीके से ऐड कर लेना है। ओके, सिंपल सा स्टेप है, बैंक अकाउंट इजीली ऐड हो जाता है। अब चलो मैं आपको बताता हूँ मेन प्रोसेस, यानी कि आपको KYC कैसे करना है। तो देखो यहाँ पर हम लोग आ जाएंगे होम पेज पर। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, नीचे देखो यहाँ पर ऐड फंड का ऑप्शन आ रहा है, इसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे। लेकिन सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि KYC कैसे करोगे, तभी आप लोग जा करके यहाँ पर ऐड कैश या फिर विड्रॉ कर सकते हो। विड्रॉ करने के लिए KYC जरूरी है, तो आपको अकाउंट पर चले जाना है। नीचे देखो राइट साइड में अकाउंट का ऑप्शन है, अकाउंट पर जाओगे तो यहाँ पर आपको ऐड फंड, उसके नीचे अकाउंट सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपको बस अकाउंट सेटिंग में चले जाना है। उसके बाद यहाँ पर देखो कंप्लीट योर KYC का ऑप्शन आएगा, उसके नीचे अकाउंट डिटेल्स है। अकाउंट डिटेल्स में आपको बैंक अकाउंट ऐड करने का ऑप्शन मिलता है, जो कि हम लोग पहले ही कर चुके हैं, आप यहाँ पर देख सकते हो। अब यहाँ पर कंप्लीट योर KYC में हम लोग जाएंगे और यहाँ पर KYC कंप्लीट करेंगे। चलो मैं फटाफट से आपको बताता हूँ कि KYC कैसे कंप्लीट करना है। यहाँ पर देखो आपको कंटिन्यू बटन है, कंटिन्यू करना है। यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है तीन से चार मिनट के अंदर आपका KYC कंप्लीट हो जाएगा। तो चलो यहाँ पर कंटिन्यू किए। KYC करने के लिए आधार कार्ड और पैन कार्ड होना ज़रूरी है। आधार कार्ड नहीं है तो पासपोर्ट भी होगा तो चल जाएगा। यहाँ पर फिर से हम लोग कंटिन्यू करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अलाउ करेंगे।
देखो यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सबसे पहले टेक अ सेल्फी, यहाँ पर टेक सेल्फी ब्लू कलर का बटन है, तो आपको यहाँ पर एक अच्छा सा सेल्फी ले लेना है कुछ इस तरीके से। चलो मैं यहाँ पर सेल्फी ले लेता हूँ, आप लोग देख सकते हो यहाँ पर मेरा सेल्फी हो चुका है कंप्लीट। उसके बाद क्या करेंगे, इसे सबमिट कर देंगे। अगर आपका सेल्फी क्लियर नहीं आया है तो आप नो रीटेक फोटो सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आपका सेल्फी अच्छा आया है तो यस इट इज़ विजिबल पर क्लिक कर देना। इसके बाद ये लोडिंग लेगा और थोड़ा सा आप लोग वेट करना। और यहाँ पर देखो आपका KYC कंप्लीट होने वाला है, बस थोड़ा सा वेट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। उसके बाद यहाँ पर आधार कार्ड का फ़ोटो, यहाँ पर आप लोग आधार कार्ड का जो आगे का फ़ोटो होता है वो फ़ोटो यहाँ पर अच्छे से क्लिक करना। इस तरीके से आधार कार्ड को रखना है और फिर फ़ोटो को क्लिक कर देना है। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको यस इट इज़ विजिबल पर क्लिक करना है। अगर आपका यहाँ पर अच्छा फोटो आया है तो यस इट इज़ विजिबल कर देना। उसके बाद ये लोडिंग लेगा और फिर आपको आधार का जो पीछे का साइड होता है उसका फ़ोटो यहाँ पर क्लिक करना है कुछ इस तरीके से। आप लोग देखो स्क्रीन पर आपको समझ में आ जाएगा। मैं यहाँ पर फ़ोटो क्लिक करता हूँ, बैक ऑफ कार्ड, ये आधार कार्ड का पीछे का फ़ोटो है, यस इट इज़ विजिबल हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे और ये लोडिंग लेगा। उसके बाद आपको अपना पैन कार्ड का जो फ्रंट फ़ोटो होता है यानी फ्रंट पेज जहाँ पर आपका फ़ोटो होता है उसका फ़ोटो यहाँ पर क्लिक करना है। चलो यहाँ पर पैन कार्ड हम लोग अच्छे से रख लेंगे इस तरीके से और यहाँ पर फ़ोटो क्लिक करेंगे। ये देखो पैन कार्ड का फ़ोटो भी यहाँ पर क्लिक हो चुका है और ये लोडिंग ले रहा है। थोड़ा सा वेट करो और चैनल को सब्सक्राइब और साथ में वीडियो को लाइक कर दो और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, जिससे उनको भी यहाँ पर अप टू 500 रुपीज़ तक का प्रॉफिट हो जाएगा। तो देखो यहाँ पर ओके कर देना है, KYC सबमिटेड ओके करो और यहाँ पर थोड़ा सा वेट करो, 3 से 4 मिनट के अंदर आपका KYC कंप्लीट हो जाएगा। ओके, यहाँ पर लिखा रहता है कि 24 घंटे लगेगा। देखो KYC अंडर वेरिफिकेशन में चला गया, लेकिन 24 घंटा नहीं लगता है, 5 मिनट के अंदर ही आपका KYC कंप्लीट हो जाता है और आपको ईमेल के द्वारा एक मैसेज दिया जाता है कि आपका KYC verification सक्सेसफुल हो चुका है। ओके फ्रेंड्स, देखो यहाँ पर अंडर रिव्यू है और ये थोड़ा सा समय लेगा, कम से कम 5 मिनट का। उसके बाद नया ईमेल आएगा आपको, जहाँ पर लिखा रहेगा कि आपका KYC सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है। चलो अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपको कैसे अप टू 500 रुपीज़ का प्रॉफिट होगा। तो देखो आप होम पर चले जाना, उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना। नीचे आओगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखो ध्यान से, do you have a code, आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ पर बहुत सारे कोड होंगे, सभी को बारी बारी से अप्लाई कर देना है। देखो मैं एक कोड यहाँ पर अप्लाई करके दिखाता हूँ, two D C X two hundred one. आपको ये कोड लिख करके अच्छे से अप्लाई कर देना है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, वहाँ पर सभी कोड आपको देखने को मिलेगा, बारी बारी से आप सभी कोड को अप्लाई करो। तो देखो ये कोड जैसे मैं अप्लाई किया तो दो सौ एक रुपये इंस्टेंट मुझे मिल गया। यहाँ पर मैं व्यू स्टेटमेंट करूँगा तो आप लोग देख सकते हो दो सौ एक रुपये इंस्टेंट मुझे मिल चुका है। तो आपको भी ये कोड अप्लाई कर लेना है। उसके बाद आपको बारी बारी से दूसरे कोड को भी ट्राई करना है।
अगर आप एक न्यू यूज़र हो तो आपके अकाउंट में यहाँ पर चार से पाँच कोड अप्लाई हो जाएगा। आपको बस मेरे ऊपर ट्रस्ट रखना है और डिस्क्रिप्शन में जो भी मैं कोड दिया हूँ बारी बारी से सभी को ट्राई करना है। और देखो यहाँ पर कोड ट्राई करते करते मुझे ईमेल आ चुका है कि आपका KYC verification सक्सेसफुली हो चुका है, यानी कि सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है आपका KYC. देखो इस तरीके से ईमेल आता है, आप देख सकते हो। Congratulations, your account is now KYC verified. Okay friends, चलो अब मैं फटाफट से ऐड फंड करके आपको दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पर KYC verification में जाएंगे तो ग्रीन टिक लग चुका है और ये इंस्टेंट पाँच मिनट में ही वेरीफाई भी हो चुका है। चलो अब मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पर ऐड फंड कैसे करना है। तो यहाँ पर आपको होम पेज पर चले जाना है, ऊपर में ही ऐड फंड का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, या फिर यहाँ पर अकाउंट में जाओगे तो वहाँ पर भी आपको ऐड फंड का ऑप्शन देखने को मिलता है। चलो मैं अकाउंट में जाता हूँ, नीचे देखो राइट साइड में अकाउंट ओपन करोगे तो ऊपर में ही ऐड फंड का ऑप्शन आ जाएगा। इसे आपको ओपन करना है और यहाँ पर आपको नीचे में देखो विड्रॉ फंड और ऐड फंड दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो हम लोग ऐड फंड्स पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आप यहाँ पर चाहो तो अपने हिसाब से ऐड फंड कर सकते हो। अगर आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ करना है तो फाइव हंड्रेड या फिर दस हज़ार रुपये करना है तो दस हज़ार रुपये भी यहाँ पर ऐड कर सकते हो। इंटर अमाउंट का ऑप्शन है, यहीं पर आपको जितने भी अमाउंट यहाँ पर ऐड करना है लिख देना है। तो मान लो मुझे एक हज़ार रुपये यहाँ पर ऐड करना है तो वन थाउजेंड रुपीज़ वहाँ पर मैं इंटर कर दिया, कंटिन्यू का बटन है, कंटिन्यू कर दूंगा। उसके बाद यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, MobiKwik wallet, UPI payment, उसके बाद bank transfer to HDFC bank. मैं यहाँ पर यूपीआई पेमेंट के ऑप्शन को सेलेक्ट करूँगा। ये बिल्कुल फ्री है, यहाँ पर कोई ट्रांजैक्शन चार्ज, प्रोसेसिंग चार्ज नहीं है। यहाँ पर यूपीआई आईडी इंटर करेंगे और फिर वेरीफाई एंड पे कर देंगे। मैं फ़ोनपे का यूपीआई आईडी यहाँ पर इंटर किया, वेरीफाई एंड पे करूँगा और यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग वेट करेंगे। उसके बाद फ़ोनपे पर कुछ इस तरह का मैसेज आएगा, यहाँ पर हम लोग सिंपली पे कर देंगे। और हाँ देखो, आप जो यहाँ पर कोड अप्लाई की हो और आपको जो फ्री में पैसे मिले हैं कोड के द्वारा, उसे कैसे विड्रॉ करना है उस पर मैं स्पेशल वीडियो बना दूंगा। वो वीडियो का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो उस वीडियो को भी आप लोग जरूर देख लेना। तो यहाँ पर देखो सक्सेसफुली पेमेंट ऐड हो चुका है, पेमेंट सक्सेसफुल, और यहाँ पर CoinDCX में एक हज़ार रुपये आपको दिखने लगेगा। यहाँ पर मैं अलग से वीडियो बना दूंगा जहाँ पर मैं बताऊंगा कि इस पैसे से आपको कैसे कॉइन में ट्रेड करना है, यानी कि कॉइन बाई सेल कैसे करना है और विड्रॉ कैसे करना है, इस पर मैं स्पेशल वीडियो बना दूंगा।
देखो फ्रेंड्स, ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो चुका था, इसीलिए विड्रॉ कैसे करना है और यहाँ पर आपको कॉइन में ट्रेड कैसे करना है, यानी कि कॉइन को बाई सेल कैसे करना है, इस पर मैं स्पेशल एक अलग वीडियो बना दूंगा और उस वीडियो का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप लोग देख लेना, एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, वहाँ पर उस वीडियो का लिंक मिलेगा कि विड्रॉ कैसे करना है और कॉइन को बाई सेल कैसे करना है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। Bye bye friends, see you again.